विडियो आने में थोड़ी से देर हो गई क्योंकि मेरे पेपर चल रहे था तो यह मैंने पिन भी किया था कमेंट कि वेनस देट हम बैक ओन ट्रैक आ जाएंगे ठीक है तो आज की वीडियो हम बात करने वाले की मैपिंग के उपर जो की BGMI के उपर होने वाली है जो की हम BlueStack X के अंदर करेंगे ठीक है तो यह आसे में जली से BlueStack X को उपन कर देत हो बाद वह जिन लोगों को नहीं पता BlueStack X को कैसे डाउनलोड करते वो प्रिवियस वाली वीडि लेना वो वीडियो के लिंक आपको डिस्क्रेप्शन में मिल जाएंगे आप आप चेक कर लेना कि हमने BGMI का पूरा सेट अप कैसे किया था BlueStack X के अंदर ठीक है पाकि जितने भी फीचर्स है BlueStack X के उसके भी मैंने उसी वीडियो में बात की हुई है इसके बाद BGMI अल्र इस पर सर्वर इशू हो गया था ठीक है सैटरड़े को काफे बार यह जो BGMI वो क्रेश हो रहा था ठीक है अपने बंद हो जा रहा था तो इसमें इशू हो गया था तो काफे सारे लोगों ने यूटूब पर वीडियो बना दी कि लाग और फिक्स एशू ऐसा कुछ मैंने भी चेक किया था कि क्या है यह बट वो कुछ असे सब बेकार साथ निकला ठीक है मैंने भी काफी बार ब्लूस्टेक को जो रीइंस्टॉल किया था बीज्यमाई को भी रीइंस्टॉल किया था दूसरे वर्शन डाउनलोड करके दे अब 32-bit वाली फाइल डाउनलोड करना ठीक है 64-bit वाली फाइल में बीज्यमाई रन नहीं होता है तो वो आप ध्यान में रखना और वो जे इशू था जो क्रेश हो रहा था बार बार वो एक्चुली में एक सर्वर इशू था ठीक है तो वो अपने आपे फिक्स हो गया था तो उस पर अलग से कुछ करने की जरुवत थी नहीं हाला कि मैंने काफे बार री इंस्टॉल कर दिया था बट खेर वो अपने आप ठीक हो गया बट अभी यह सब को मैं क्रॉस कर देता हूँ बीजे मामर ओपन हो गया तो कर देते क्रॉस और यहाप आप देख सकते हैं अभ में ऐसा कुछ लेयाउट आपको देखने को मिलेंगा ऐसा नहीं देखने को मिलेंगा यह तो अभी मैंने सेट करके रखाए ठीक है तो आपका जो भी लेयाउट यह आप सेलेक्टेड होंगा आपको क्या करना है आपको रीसेट कर देना है जो भी लेयाउट आपका या अगर नई भी किया होंगा तो यहाप एक बार reset कर दो इसको ठीक है हमको actually में जो by default bgmi के तरफ से layout आता है हमको वो चाहिए ठीक है हमको अल्लक से कुछ उसमें हेरा फेरी नहीं करने है ठीक है जो भी by default bgmi के तरफ से आ रहा है हमको वो ही layout चाहिए ठीक है तो आपको यहा mapping जो आपकी keys है वो बिल्कुल भी काम नहीं करेंगे ठीक है यह मने कुछ try किया हुआ है तो minimum 1% कर सकते हो आप जित्ते भी icon से उसके transparency बट अभी मैं reset कर देता हो आपको भी reset कर देना है इसके transparency हम key mapping होने के बाद 1% करेंगे तो layout reset होने के बाद अभी मेरे पूरे वीडियो मे मेरे cursor के उपर ध्यान रखना ठीक है तो right side में यहाँ पर 12345 5th वाले option पर आपको game controls देखने को मिल जाएंगे इस पर आपको click कर देना है और last में आपको open advance editor देखने को मिल जाएंगा ठीक है तो आपको उस पर click कर देना है तो ऐसा कुछ आपको screen पर देखने को मिल जाएंग तो इससे होंगा क्या कि जैसा हम भी हम smart mode के अंदर कुछ changes करने वाले है तो उसमा अगर कुछ गलत हो जाता है तो हमारे पास एक extra copy रही नहीं चाहिए तो आप यहाँ पर copy के icon पर click करके कितने भी copies create कर सकते हो मैं अभी एक delete कर देता हूँ already मेरे पास smart mode की दो copies पड़ी हुई है तो smart mode आपको select कर देना ठीक है यहाँ पर smart mode लिखा हुआ रहना से आप नीचे में यहाँ लास्ट में custom वाला option भी देख सकते हो यहाँ से हम custom पर अपना खुद का जो key है वो add कर सकते ठीक है यहाँ पर एक एक keys हम add कर सकते है तो mouse पर आ बिल्कुल भी मत करना और इसमें काफी जारी keys ऐसे जो सिर्फ आपको smart mode में देखने को मिलेंगे तो जो भी changes आपको करने वो सिर्फ smart mode के अंदर करने तो make sure आपका smart mode open रहे ठीक है तो अभी आसे मैं main चीज बताता हूँ आपको पूरी key mapping में तीन चीज़ है ध्यान में रख करसर लेके आओ और mouse पे left click करो ठीक है left click करो mouse पे और keyboard में कोई भी एक key press कर दो जैसा अगर में याँ पर keyboard में one press कर दूँगा तो याँ पर one select हो जाएंगा जिक है वैसे ही अगर gate in मैं mouse पे left click करोऊंगा याँ पर two press कर दूँगा keyboard में तो याँ पर two select होँगा जब भी आप क किसी कार के पाथ जाऊंगे वहां पर बन दबाऊंगे तो आप ड्राइब करना शुरू कर दोंगे अगर तो आप गेट इन हो जाऊंगे ठीक है मतलब गाड़ी के अंदर बैट जाऊंगे ड्राइवर सीट को छोड़के तो ऐसी कीज एड होती है ठीक है तो यह चीज है पहली कीज देख सकते हैं या पर जो स्मार्ट मोड के अंदर पहले से कीज दी हुई है उसकी वैल्यू को चेंज कर सकते हो उस पर करसर लेकर आओ माउस पर लेफ्ट क्लिक करो और कीबोर्ड में कोई भी दूसरी की प्रेस करते हो जैसा मैं यहां पर एच दबा दूंगा तो यहा जो भी किस पहले से हूई है कि स्मार्ट मोड गाली के साथ यह दूसरी कीज वह दूसर और यहां प्रेस की लिए उसकी पीज पहले से दी हुई है उसकी पोजीशन पे रहने दिया है किस चीज के बात कर रहे हूँ बाद के वहाउम है जो कीज आप करेंगे अल्लग से उसकी के बात कि नहीं कर रहो ठीक यहाप के ट्राइब की यह यह पर पहले से smart mode के अंदर नहीं थी यह मैंनlaughter की हुई है तो इसके पोजिशन आप चेंज कर सकते हो लेकिन जो पहले से कीज दी हुई है स्मार्ट मोड में उसके पोजिशन नहीं कर सकते हैं पता है काफी कॉम्प्लिकेटड है इसलिए मैं दस बार बता रहो एक चीज तो ध्यान से सुनो इसके बाद या से हम की मैपिंग अब हमारी शुरू करते है में तीन चीज जो मैंने बता दिया है वह ध्यान में रखना अगर आपने स्कीप करके यहां पर आयो तो पीछे जाके वह में तीन चीज थे सुन लो तो यहां पर जो गन स्विच होती हो वह 1,2 से होती है मतलब अगर 1 दबाऊंगे तो यह वाली दन आ जाएंगी 2 दबाऊंगे तो दूसरी वाली आ जाएंगे तो इससे हमारी स्विच होती है बाट यह मुझे काफे ज्यादा कमफर्टेवल नहीं लगता है तो मुझे यहां पर मैं इसको कीज की जो वैल्यू चेंज कर दूँगा यहां पर मैं एक्स बटन 2 दबा ओ यहां पर है आप यहां पर निट अलावा यहां पर और किस देखने हो ठीक है यहां पर में रहाए तो ओंगा तो हमारा करना शूरू हो जाएंगा और जब मैं 5 दबाऊंगा तो यहां पर ग्रेंट आगा अभी राइट करना पर से ट草न देखेंगा आपको सेव कर लेना पर पर जाकर आप पर क्रॉस कर देना ठीक है और बाकि यह जो दूसरे कीज देख रहे है यह डीपड हो गया ठीक है यह पर फायर बटन हो गई नीचे में बैग है यह यह तो यह कीज जो है यह बाइड़ीफॉल्ल सेट हुई है ठीक है इस पर आपको की मैपिंग करने की करनी है या energy drink select करना या दूसरा कुछ भी चीज आपको select करना है तो आप कैसे करोंगे तो मैं वह आपको बता देता हूँ आप यह सब दूसरी चीज है कैसे select कर सकते हो यहां से तो सबसे बहले तो इसको बन कर दो ठीक है मैं revive पर क्लिक कर देता हूँ तो ऐसा कुछ आपका इसको आपको खुल जाएंगे healing के जो option है दूसरे वह खुल जाएंगे सेम हम यहां पर ग्रेनेट के लिए भी कर देते हैं यहां पर माउस क्लिक यहां पर मैं add कर दूंगा की यहां पर अपकी और left की add कर देता हूँ तो यहां पर सेट हो चुकी है इसके बाद आपको फिर स कर देना है सेफ सेफ करने काद उपर फिर से इसको कर दो भाई क्रॉस ठीक है उपर मैं जाकर यहां पर कर दूंगा करसर पर ध्यानद रखा करो फिर बाद में healing बाद में इसको आपको उपन कर देना ठीक है यह आइकॉन को प्रेस कर देना ऐसा कुछ आपको दिखना ठीक है पहले तो मैं save कर लेता हो ठीक है तो अब इससे होंगा कि जब भी मैं up arrow plus left वाली की दबाऊंगा तो इससे हमारे options ओपन हो जाएंगे options ओपन होने के बाद यहां पर number 7 जब मैं दबाऊंगा तो यहां पर energy drink है तो वो select हो जाएंगा number 8 दबाऊंगा यहां पर pain killer है वो select हो जाएंगा यहां पर injection है यहां पर medicate है जो भी number आप दबाऊंगे वो select हो जाएंगा ठीक है सेम अभी हम granite के लिए करने वाले तो granite के आइकन पर click कर दो ऐसा कुछ open हो जाएंगा फिर यहां से keys हम add कर देंगे एक के बाद यहां पर मैं add कर देंगे एक के बाद यहां प अगर आप बोल रहे होंगे कि यहां पर जो ड्राइफ की की है इसके उपर तो हमको कोई भी की दिख नहीं रहे अगर आम open advanced editor भी कर देते तो यहां पर आपको कोई भी की नहीं देखने को मिलेंगे ठीक है बट एक्चुली इसको key allocated है ठीक है यहां पर जो जीतते भी keys आपक position change मत करो मालूम है वीडियो काफी complex ही बनते जा रही है बट जो है वो मैं आपको explain करने का पूरा try कर रहा हूं बस इतना द्यान में रखो कि जो भी keys है उसकी position change मत करना ठीक है तो यहां पर की पहले से by default save हुई है ठीक है यहां पर मैं बता देते तो यहां आप देखो bag वाल आप change कर सकते हो मैंने बता ही दिया हूँ तीन में चीज़े जो starting में बता है वो धान में रखना बाकि यह जो M की की है यहां पर इसको corner पर कर देना अगर यह आपका बीच में की है तो इसको corner पर कर देना इससे के होंगा कि आप single button जब दबाऊंगे M उसी से आपका map open भी हो और जो lay down वाला icon है इसको हम कर देते हैं मैं थोड़ा उल्टा रखता हूँ ठीक है मेरे को इसके आदत है बाकि space वगर है मैं add कर देता हूँ जैसा जैसा मैं कर रहा हूँ ऐसा copy कर लो बस अगर नहीं समझ में आ रहा है क्या हो रहा है यह आप और pause कर लो वीडियो को और यह इसका screenshot ले लो और जैसा मैंने किया वैसा copy कर ले ना बाकि आपको पता ही है वो तीन चीज़े जो मैंने starting में बताई थी वो आप उसको follow कर लेना ठीक है इसके बाद यह सब होने काद इसको कर देते हैं हम लोग सेव होने के बाद क्रॉस कर देता हूँ मैं इसको ठीक है अब इसको सब्सक्राइब कर देता है जो आपको हाइट करने हैं उसके ओपर cursor लेकर आप माउस पर राइट वाली क्लिक करो राइट क्लिक करने के बाद ऐसा कुछ option आपको open हो जाएंगा ठीक है राइट क्लिक करने बाद ऐसा open setting हो जाएंगी आप key setting ऊपन हो जाएंगी last में को off कर दो होँए upर cross icon , श्क्रेण की घृफ्य ए उपर और अगर आप नए अगे new player ओको अभियाद नहीं है आप एक दो हफता लो इसको time दो उसके बास जब आपको याद हो जाएगा कि कीई को प्रेस करने से एक्शन होता है, उसके बाद olarak कीई हैट कर सकते हो अब इस अगर आप ऐट खरोंगे बाद में आपको ऐख करने से क्या होता था तो इसको हाइट मत करो भी जैसा है वैसा रहनद ओ इसके बाद ये लेःड पर आ जाते हैं की मैपिंग हमारी हो चुक है हम लेयाउट पर आ जाते हैं लेयाउट का भी मैं आपको बता देता हूँ ठीक है लेयाउट का मैं बता देता हूँ आपको काफी सारे लोग क्या करते हैं काफी सारे प्लेयर्स को भी देखा है मैंने वह जो यह जो आइकॉन से उसको कॉर्णर प काम नहीं करता है तो यह भी आप भी ट्राय मत करना ठीक है बाई डिफल्ट जो मैंने आपको स्टार्टिंग में बता था रिसेट करना है वाला ही ले आउट रखना और पूरी की मैपिंग होने के बाद अभी आप 1% कर सकते हो ठीक है मैंने अभी कर दी है जल्ली से वीडियो कर ली थी मैने तो सबको 1% आपको कर देना है की मैपिंग होने के बाद तो बस यही था आज के वीडियो में जो भी मेरे को एक्स्प्लेंट करना था वीडियो से अलग और कुछ डाउट होंगा जो मैने वीडियो में नहीं बता है तो आप बिल्कुल मेरे को कमेंट बाक्स म अभी गेंपले दिखाऊंगा तो और भी जादा वीडियो लंबी हो जाएंगे ठीक है अल्रेडी लंबी हो चुकी है तो बास वीडियो पसंद है लाइक करो शेयर करो और चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब करो हम ऐसे ही ओसम वीडियो हर हफते लेकर आते हैं तो थैंक् कर एंप पिंग कि ऑनना यू हरो और धन धनल ने ब बेगाएंगे ट स्क चिब सॉक्ण कर ने वैंज कर दो लंगे झाल झाल